हेलो फ्रेंड्स, मैं Prabhjot kaur Sandhu स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। तो आज का व्लॉग जी शुरू हो चुका है। ये सुबह का, सुबह के आठ बजे हैं शायद, मैंने टाइम वैसे प्रॉपरली देखा नहीं। तो मैंने अपना kahwa रखा हुआ है। तो प्लीज़ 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 जो मेरे चैनल पर नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। शेयर करने को मैं नहीं कहूँगी, वो आपकी मर्ज़ी है। अगर आपको कुछ अच्छा लगे तो शेयर कर दी देना। तो ये बस ये बैठे हुए सरदार जी अभी भी रज़ाई में, थोड़ा सा धूप निकल आई है तो बस फेसबुक पे लगे हुए हैं। तो ये मैंने मेरा kahwa बस ऑलमोस्ट तैयार है। और साथ में मैंने ना रात को बनाए थे आलू मेथी, मेथरे एक्चुअली मेथी नहीं, मेथी और होती है, ये मेथरे होते हैं, वो बनाए थे। थोड़ा गर्म कर रही थी क्योंकि मैंने बनानी है आज missi rotian. ये सब्जी डलेगी आटे में और मिक्स दाल बनाई थी मैंने साथ में। तो बच्चे कह रहे हैं missi rotian खानी है, तो ये दाल पड़ी है, तो मैं अभी आटा गूंदूंगी। पहले मैं अपना kahwa पीऊँगी उसके बाद। तो ये बड़ी परात ली है मैंने आज आटा गूंदने के लिए क्योंकि काफ़ी सामान हो जाता फिर छोटी परात में मैनेज नहीं होता। तो ये मेरा kahwa तैयार है, तो मैं ये देखें खाने जा रही हूँ biscuits साथ, और साथ में थोड़ी सी moongfli खाऊंगी सुबह सुबह। तो ये मैं kahwa पी रही हूँ जी। अब मैं किचन में आ गई हूँ और आटा गूंद रही हूँ। ये इसमें ना आलू थे, तो आलूओं को मैं हाथों से फे रही हूँ, पंजाबी च कहते फेंदी पई हैं। तो ये, ये मैं मिक्स कर रही हूँ सारा, बीच में जो मसाले डालने थे डाल दिए हैं, लाल मिर्च वगैरह और नमक और काली मिर्च। ये आटा मेरा तैयार है, अब ढक दूंगी। आज मैंने पकानी है चूल्हे पे बाहर, बाहर की जो हमारी किचन है ना, उसे तो वैसे हमने स्टोरी बना रखा है किचन को, तो लेकिन हम सर्दियों में उसको यूज़ करते हैं, मतलब अच्छा लगता है वहाँ पर, फिर सारे जने बैठ जाते हैं वहीं खा लेते हैं रोटी पास में ही। तो ये देखें ये बाहर वाली किचन है, क्योंकि ना धुआं बहुत होता है, तलना होता है रोटियों को, तो फिर धुआं बहुत होता है, इसलिए फिर आज मेरा मन था कि मैं वहाँ बैठकर बनाऊँ रोटियाँ। तो ये रोटियाँ बना रही हूँ और मैं ये बता रही हूँ कि मैंने ना अब नए ढंग के चूल्हे बनाने हैं इस किचन में। वो जब मिस्त्री लगेगा ना मैं दिखाऊंगी आपको, उस पर मैं खड़ी होकर ही काम कर सकूँगी क्योंकि मुझे बैठ कर काम करना बहुत मुश्किल लगता है। तो इसलिए ये मतलब मैं कम यूज़ करती हूँ चूल्हा, लेकिन मज़ा बहुत आता है चूल्हे पे काम करने का। और ये बच्चे बाहर शरारतें कर रहे हैं, इनकी मैंने वॉइस बंद कर दी थी क्योंकि बहुत रोला डाल रहे थे <laughs> इसलिए। देखें वो बहन को तंग कर रहा है, वो बैठी हुई थी धूप में, तो वो कह रही थी हेल्प मॉम हेल्प, और मैं ये बना रही हूँ रोटियाँ। सर्दियों में खा खा के डबल ही हो गए हैं, कभी पिन्नियाँ बना ली कभी कुछ। अब फिर जब गर्मियाँ शुरू होगी फिर हेल्थ कॉन्शियस हो जाएंगे। तो वैसे आज मैंने yellow tea बनानी है, जो शालिनी, dr.Shalini ने दी है ना, आ, उनकी रेसिपी है ये, उससे काफ़ी वेट लूज़ होता है। वो आज मैंने बनानी है, आज शुरू करनी है छः महीनों के बाद। पहले मैं रेगुलर पीती थी तो काफ़ी मेरा वेट ठीक था, तो अब बस खा खा के पराठे और पिन्नियाँ, अब सर्दी में बस यही होता है हाल। तो सभी पास बैठ के ही गर्मा गर्म खाए जा रहे थे मक्खन के साथ पराठे। और ये बिल्ली भी आ गई थी, रोटी मांग रही थी, फिर इसके लिए मैंने मैं फीके आटे वाली जो दूसरी सिंपल आटे की थी वो रोटी बनाई। और मैंने कहा चलो देते हैं तुमको भी रोटी, मांग रही थी रोटी वो भी। तो ये भी खा रहे थे बैठकर, इनके पहले दोस्त आए हुए थे वो चले गए, फिर फिर ये खाने लगे। तो बड़ा मज़ा आया, बड़ा अच्छा लगता है ऐसे रोटियां बनाना और सब पास बैठे खा रहे हो, अच्छा सा लगता है। तो ये जो मैं बना रही हूँ वही जो yellow tea बताई है, दालचीनी डलेगी इसमें, एक इंच के तकरीबन टुकड़ा डालूँगी इसमें। तो मतलब अच्छी बनती है और हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छी होती है ये। तो ये मैं बना रही हूँ, इसमें लगभग मैं दो तीन तीन चार दिनों की बन जाएगी ये। मैंने एक लीटर पानी डाल दिया है इसमें। इसमें जब ये थोड़ा हो जाएगी, कम हो जाएगा पानी, तब थोड़ी हल्दी डालूँगी, हल्दी डालूँगी और अदरक का रस जाएगा इसमें। अदरक का रस तब डालूँगी जब मैं बंद कर दूँगी इसको, गैस को। तो ये Dr.Shalini है, बॉम्बे की हैं, वो ने, ने, नेचुरोपैथी की है डॉक्टर। उन उनकी ये करके मैं रेमेडी ये ये जो yellow tea है ये बहुत ही अच्छी है और बहुत काम आती है। सर्दी ज़ुकाम नहीं होता आपको सर्दियों में, डाइजेस्टिव सिस्टम सही रहता है, जो आपकी मेटाबॉलिक रेट उसको बढ़ा देती है। ये अच्छी चीज़ है। तो आज से फिर मैं ये स्टार्ट की है मैंने ये, तो मैंने इकट्ठी बना के रख ली, चार पाँच दिन की फ्रिज में रख दूँगी और फिर जब चाहिए होगा दो टाइम लेती हूँ मैं खाने के बाद इसको, तकरीबन पचास एम एल के करीब मतलब ले लेती हूँ। छोटा कप जो होता है वो पूरा भर के नहीं, थोड़ा सा यानी पौना कप ले लेती हूँ। अच्छी चीज़ है, आप भी ट्राई कीजिएगा। तो मतलब अच्छा रहता है दिन, यानी इसको पी कर ना बड़ा अच्छा सा, अच्छा सा फील होता है। तो ये खाना वाना खाने के बाद ये मम्मी थोड़ी सी पिनियाँ बना रही थी बाहर, बोले चलो आग जल रही है मैं बना लेती हूँ थोड़ी सी, तो बना रही थी। अभी तो वैसे मैंने पिनियाँ बनानी है, ये तो बस थोड़ी सी बना रही थी ऐसे टेम्परेरी सी। तो बस सर्दी शुरू होते ही पिनियाँ और गजरेले शुरू हो जाते हैं, तभी तो वेट गेन होता है क्योंकि कंट्रोल होता नहीं है फिर खाने पीने पर। तो ये मेरी yellow tea तैयार है, आप भी ट्राई कीजिएगा, अच्छी चीज़ है। तो जी आपने कभी सेब के साथ मूलियाँ खाई हैं? <laughs> ये तीन बज गए हैं मतलब दिन के, तो सोचा चलो कुछ खाया जाए। तो फिर मूली थी, बड़ी मीठी मीठी मूली थी और साथ में सेब काट लिया। तो मैं और मम्मी लगे हुए थे खाने और हंस भी रहे थे कि देखो नया नया सैलड है ये, मूली के साथ सेब। तो बस जी आज की वीडियो मेरी यहीं तक थी। मिलती हूँ आपसे अपनी अगली, अगले व्लॉग में। खुश रहिए, आबाद रहिए। चलती हूँ, बाय बाय, टेक केयर।